आज हम प्याणो बनाएंगे औरिगेमी में औरिगेमी मतलब पेपर फोल्डिंग से हम एक प्याणो बनाएंगे तो ये प्याणो बनाने के लिए हमें चाहिए एक स्क्वेर पेपर आप किसी भी साइज का ले सकते हैं, मैंने एक A4 शीट को स्क्वाइर बनाया है, आप जाए तो औरीगे में पेपर आते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं, और हमेश लिए एक पैन जिससे हम प्यानो की कीज बनाएंगे, तो सबसे पहले हमारे पर जो पेपर हैं, उसके हमारे चार कॉर्णर से हैं, एक कोना, दो कोना, तीसरा कोना और चोथा कोना, और साथी में हमारे पास चार साइड से हैं, एक साइड, दो साइड, तीसरी साइड और ये चोथी साइड, एक साइड, ये दूसरी साइड, ये तीसरी साइड और ये चोथी साइड, तो ये और देखन में ये चारो साइडे थोड़ी बरावर्स ही लग रही है तो ये कुछ ब्रैट जैसा शेप लग रहा है मुझे तो अब मैं अपने ऊपर वाली साइड को नीचे वाली साइड से मिला के एक ऐसे दोस्त बना लिए अब मैं अपने लेफ्ट वाले साइड को राइट वाली साइड से मिला के दोस्त बना लिए तो ये मेरा था दरवाजे जैसा शेप और फिर मैंने एपने लेफ्ट साइड के लेफ्ट साइड को राइट साइड से मिला के दोस्त बना लिए और मुझे मिला एक खिड की जैसा शेप हो सकता ये छोटी ब्रेट भी लग रही है अब मैंने इसको खोल लिया और जो अपना लेफ्ट साइड था उसको जो में एक बीच में लाइन मिली है उससे मिला के दोस्त बना लूगे और ट्रीज बना लूगे अपने पीटर पॉइंटर या थम की मदद से उसी थरह है में लेफ्ट स साइड को मिला के सेंटर पर लाऊंगे और उन्हें भी दोस्त में लाइन लूगे और पीटर पॉइंटर या थम की मदद से क्रीज बना ली अब हमें मिल गए हैं दो दर्वाजे ओपन क्लोस ओपन क्लोस मैंने अब एक दर्वाजा लिया उसको खोला और उपर वाली साइड को थोड़ा सा पुष करते हुए नीचे ले आया है और क्रीस बना ली अगर नहीं हो रहा हो तो हम अंदर हाट डानके थोड़ा सा ओपन भी कर सकते हैं ऐसी मैंने दूसरी साइड को भी कर रहा उपर से पुष करते हुए साइड को नीचे ले आई अब यह कुछ हमारे घर जैसा लग रहा है हमने ऐसा घर भी बनाया था तो इसके आगे हमें दो चीज़े और करनी है फिर हमारा प्यानो बन जाएगा अब वीचे मेरे पास दो पेपर है तो एक पेपर को लोगी मैं दोनों को नहीं लेना है उपर वाले को लेके मैं बीच तक फोल्ड कर दूंगी मिला दूंके दोस्त बना लोग और क्रीज बना ले अब इसी को मैं दो बारा से उपर फोल्ड कर दूंगी नीचे वाली साईड को बीड से मिला कि मैंने दोस बनाया. और इसी फोल्ड को मैंने एक और वार करके ऊपर तक फोल्ड कर दिया. और अच्छे से क्रीस करके इसको खोल लूँगे. यहां बनें की हमारे प्यानो की कीस और जो हमारे साइड में आपको दो लेफ्ट और राइट में थोड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको हम अंदर ले आएंगे फोल्ड करके अच्छे से प्रेस करके क्रीस बना लेंगे और ये हमारा प्यानो रेडी है अब आप इस पर स्केच पैन या कोई ब्लैक पैन की मदद से इसके कीज मिला सकते हैं और कीज बनाने के पार हमारा प्यानो कुछ इस तरह के से रेडी हो जाएगी आप आप चाहो तो अपने प्यानों को ऐसे भी रख सकते हो और चाहो तो इस प्यानों को आप एक शीट पिच्ट काके इसको म्यूसिक के साइन से सजा भी सकते हो तो इसको कैसे करना है यह अब आप पर है इसको जिंगल रखना है यह शीट पर चिपकाना है झाल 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 झाल